अब हम लोग डिस्कस करते हैं कि भाई GST is a tax on supply, तो सप्लाई का मतलब है क्या? सप्लाई का मतलब आपको सेक्शन नंबर सेवन में मिलेगा। सेक्शन नंबर सेवन क्या कहता है? सेक्शन सेवन कहता है कि what is supply. ये सबसे पहले आप section number seven sub section number one को देखो। ये कहता है सप्लाई इंक्लूड्स, सप्लाई में ये सब शामिल है। क्या शामिल है? पहला पॉइंट कहता है बिजनेस प्लस कंसिडरेशन। अगर आप कोई भी एक्टिविटी कर रहे हो इन the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस और बदले में आप कंसिडरेशन भी चार्ज करते हो तो उसको हम सप्लाई ट्रीट करेंगे। और आप उसको किसी भी नाम से बोल लो, चाहे आप उसे सेल बोलो, एक्सचेंज बोलो, बार्टर बोल लो, डिस्पोजल बोल लो, लीज बोल लो, लाइसेंस बोल लो, जिस नाम से आपको बोलना है आप उस नाम, वो नाम उसे दे सकते हैं। बट अगर आप कोई भी एक्टिविटी कर रहे हैं इन the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस और बदले में कुछ कंसिडरेशन चार्ज करते हैं तो वो हमेशा सप्लाई ट्रीट की जाएगी। जैसे मान लो मेरा गारमेंट्स का बिजनेस है, मैं कपड़े बेचता हूँ और बदले में कंसिडरेशन चार्ज करता हूँ, तो यस मैं गारमेंट्स की सप्लाई कर रहा हूँ। मेरा मान लो मोबाइल बेचने का काम है, मैं मोबाइल बेचने का काम है यानी कि इन, ये मेरा बिजनेस है, ठीक है, और मैं कंसिडरेशन लेकर के मोबाइल को बेचता हूँ, तो यस ये भी मैं सप्लाई कर रहा हूँ। इसके अलावा मान लो मेरे ऑफिस में, मेरे ऑफिस में एक एसी भी पड़ा हुआ है। वैसे तो मैं गारमेंट का ट्रेडर हूँ, बट मेरे बिजनेस के अंदर एसी पड़ा हुआ है, मैं एसी को बेच देता हूँ, सेकेंड हैंड एसी को बेच देता हूँ, तो क्या ये भी, ये भी मेरा, ये भी सप्लाई ट्रीट की जाएगी? The answer is yes, क्योंकि बिजनेस के अंदर मेन बिजनेस एक्टिविटी भी कवर होती है और एंसिलरी बिजनेस एक्टिविटी भी कवर होती है। Section number two clause number seventeen में जब हम बिजनेस की डेफिनेशन को पढ़ेंगे तो उसमें साफ तौर पर लिखा हुआ है कि जो आपकी मेन बिजनेस एक्टिविटी है उसके साथ साथ एंसिलरी बिजनेस एक्टिविटी को भी बिजनेस का ही पार्ट माना जाता है। तो जो मैं सेकेंड हैंड एसी जो मेरे ऑफिस के अंदर उसे बेचने का काम करता हूँ, उसको बेचता हूँ, तो वो भी बिजनेस का ही पार्ट माना जाएगा और उसको भी सप्लाई ट्रीट किया जाएगा और उसके ऊपर भी जीएसटी की लाइबिलिटी आ सकती है। तो पहली, पहला पॉइंट यही लगता है कि अगर आप कोई भी एक्टिविटी करते हो इन the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस और बदले में कुछ कंसिडरेशन चार्ज करते हो तो वो section number seven sub section number one clause number A के तहत सप्लाई ट्रीट किया जाएगा। क्लॉज नंबर बी में क्या लिखा है इसको हम बाद में समझेंगे। फिर क्लॉज नंबर सी में कहता है कि अगर आप इन the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस बिना कंसिडरेशन लिए कोई काम करते हो तो उसको भी हम लोग सप्लाई ट्रीट कर सकते हैं, प्रोवाइडेड कि जो चार एक्टिविटीज़ शेड्यूल नंबर फर्स्ट में हैं उसी के रिगार्डिंग हम सप्लाई ट्रीट करेंगे। जैसे एग्जाम्पल मैं लेता हूं, मान लो मेरा हेड ऑफिस है यूपी में और मेरी एक ब्रांच है मुंबई में। मैं हेड ऑफिस से ब्रांच में स्टॉक ट्रांसफ़र करता हूं, तो जब आप शेड्यूल नंबर फर्स्ट को पढ़ेंगे उसके अंदर आपको एक एक्टिविटी ऐसी दिख जाएगी कि जब हेड ऑफिस से ब्रांच में स्टॉक ट्रांसफ़र किया जाता है तो बेशक से मैं मुंबई वाली ब्रांच से कोई कंसिडरेशन तो लूँगा नहीं, बावजूद इसके ये सप्लाई ट्रीट किया जाता है। एक और एग्जाम्पल, मैं अपने एजेंट को स्टॉक ट्रांसफ़र करता हूं, बदले में मैं एजेंट से कोई कंसिडरेशन नहीं ले रहा, इसके बावजूद इसको सप्लाई ट्रीट किया जाता है। तो क्या फ्री की एक्टिविटी भी सप्लाई बन सकती हैं? यस, फ्री की एक्टिविटी भी आपकी सप्लाई बन सकती हैं अगर वो शेड्यूल नंबर फर्स्ट के अंदर उन चार एक्टिविटीज में से किसी भी एक एक्टिविटी में कवर हो रहा होगा। ठीक है, अब section number seven sub section number one को पढ़ने के बाद आप अभी इमीडिएट कंक्लूजन मत निकालना कि अगर कोई ट्रांजैक्शन सेवन वन ए में कवर हो रही होगी तो वो सप्लाई बन जाएगा, सेवन वन सी में कवर हो रही होगी तो वो सप्लाई बन जाएगा। यस, आपकी बात एक हद तक सही है, वो सप्लाई बन सकता है, बट उससे पहले हमें section number seven sub section number two को भी देखना होगा। केवल सेक्शन सेवन वन को देखने से काम नहीं चलेगा, सेवन टू को भी देखना पड़ेगा। सेवन टू क्या कहता है? सप्लाई एक्सक्लूड्स, मतलब अगर कोई एक्टिविटी, कोई ट्रांजैक्शन सेवन वन ए, बी या सी में कहीं भी सप्लाई बन रही है, लेकिन हो सकता है गवर्नमेंट ने उसको outside the scope of supply रखा हो, तो अगर आपकी supply section seven subsection number two में outside the scope of supply में कवर हो जाएगी तो उस सिचुएशन में वो ट्रांजैक्शन आपकी सप्लाई नहीं मानी जाएगी। तो section number seven subsection number two को भी समझना जरूरी है। गवर्नमेंट ने कहा कि section number seven subsection number two के अंदर एक शेड्यूल आपको मिलेगा, शेड्यूल नंबर थर्ड। इस शेड्यूल नंबर थर्ड में हमने आठ ट्रांजैक्शंस लिखी हुई हैं। इन आठ ट्रांजैक्शंस को आप कभी भी, आप कभी भी सप्लाई ट्रीट नहीं करेंगे। एग्जाम्पल, अगर आप लैंड को सेल करते हैं तो लैंड को हम outside the scope of supply रखते हैं। अगर मान लो आपकी एम्बुलेंस सर्विस, आप एम्बुलेंस सर्विस प्रोवाइड करते हो जिसमें आप डेड बॉडी इधर से उधर ट्रांसपोर्ट करते हो, तो एम्बुलेंस सर्विस प्रोवाइडर जो है उसके ऊपर भी GST की लाइबिलिटी नहीं आएगी, क्योंकि उसको outside the scope of supply में रखा हुआ है। अंडर शेड्यूल नंबर थर्ड में से किसी भी आठ ट्रांजेक्शन में वो कवर है। ठीक है, इसके अलावा सेवन टू में कहा गया कि central government, state government, local authority की कुछ एक्टिविटीज़ होंगी जिसे हम नोटिफाई करके बता देंगे कि इसके ऊपर जीएसटी नहीं लगेगा। आपको याद होगा जब मैं पर्सन की डेफिनेशन कवर कर रहा था तो पर्सन की डेफिनेशन मैंने अच्छे से बताया था कि सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट अगर कोई एक्टिविटी करती हैं तो उसके ऊपर भी जीएसटी लाइबिलिटी आ सकती है। जैसे मैंने रेलवे का एग्जाम्पल दिया था, रेलवे अगर रेलवे टिकट को बेचता है तो उसके ऊपर जीएसटी की लाइबिलिटी आएगी, वो जीएसटी चार्ज करके देगा। तो सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट की एक्टिविटी के ऊपर भी जीएसटी लाइबिलिटी आ सकती है। लेकिन जीएसटी वालों ने कहा कि उनके द्वारा जो ट्रांजैक्शन की गई है, अगर हमने उन ट्रांजैक्शन को नोटिफाई कर दिया तो उस नोटिफिकेशन के बाद उस पर्टिकुलर एक्टिविटी के ऊपर जीएसटी की लाइबिलिटी नहीं आएगी। Now government ने अभी तक दो नोटिफिकेशंस निकाली हैं, ठीक है। कौन दो, कौन सी दो नोटिफिकेशन? पहला उन्होंने कहा म्युनिसिपल फंक्शन और पंचायत फंक्शन। म्युनिसिपैलिटी के फंक्शंस और पंचायत के फंक्शंस जो होते हैं उनके ऊपर जीएसटी की लाइबिलिटी नहीं आएगी। इसके अलावा grant of alcoholic liquor licence, इसके ऊपर भी जीएसटी की लाइबिलिटी नहीं आएगी। इन दो पॉइंट्स को हम और अच्छे से अभी आगे जा करके देखेंगे, बट फॉर the timing आपको ये बात भी समझ आ गई कि central government, state government, local authority जो पब्लिक अथॉरिटी के तौर पर कोई एक्टिविटी करती है उसके ऊपर भी जीएसटी की लाइबिलिटी नहीं आएगी, प्रोवाइडेड कि वो नोटिफिकेशन के द्वारा नोटिफाइड हो। और एट प्रेजेंट दो नोटिफिकेशंस निकाले हुए हैं। पहला नोटिफिकेशन कहता है कि जो म्युनिसिपैलिटी के फंक्शंस होते हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में लिखे गए हैं उन फंक्शंस के ऊपर जीएसटी की लाइबिलिटी नहीं आएगी। पंचायत के जो फंक्शन होते हैं उनके ऊपर भी जीएसटी की लाइबिलिटी नहीं आएगी। इसके अलावा grant of alcoholic liquor licence, licence देने के ऊपर भी जीएसटी की लाइबिलिटी नहीं आएगी। इन दो पॉइंट्स को हम बाद में और अच्छे से देखेंगे। तो एक बात आपको समझ आ गई कि आपकी एक्टिविटी सप्लाई बनेगी या नहीं बनेगी। इसको समझने के लिए आपको सेवन वन ए बी सी की नॉलेज होनी चाहिए। सेवन वन ए बी सी में अगर वो सप्लाई बनती है तो इतने से काम नहीं चलेगा। आपको देखना है कि आपकी जो सप्लाई बनी है कहीं उसको एक्सक्लूड तो नहीं कर रखा, outside the scope of supply तो नहीं रखा। इसके लिए आपको section number seven sub section number two clause number A read with schedule number third को समझना पड़ेगा, जिसमें गवर्नमेंट ने एट ट्रांजेक्शन्स बताई हैं, जिन आठ ट्रांजेक्शन्स को गवर्नमेंट ने कहा कि इन आठ ट्रांजेक्शन्स को हम outside the scope of supply रख रहे हैं। इसके अलावा section number seven sub section number two clause number B के अंदर central government, state government, local authority की जो पब्लिक अथॉरिटी के तौर पर वो एक्टिविटी करते हैं और जिन्हें गवर्नमेंट ने नोटिफाई किया है कि इनके ऊपर जीएसटी की लाइबिलिटी नहीं आएगी, तो उन एक्टिविटीज़ के ऊपर भी जीएसटी की लाइबिलिटी नहीं आएगी। और एट प्रेजेंट गवर्नमेंट ने दो नोटिफिकेशंस निकाले हुए हैं।
इसके अलावा section number seven sub section number one A के अंदर गवर्नमेंट ने बोला कि आप गुड्स की सप्लाई कर रहे हो या आप सर्विस की सप्लाई कर रहे हो, कई बार आपके माइंड में कंफ्यूजन आ सकता है। मैं एक एग्जांपल देता हूं। जैसे मान लो आपने, आप कार बेचने का काम करते हो, आपने किसी को कार रेंट पर दे दी, तो क्या वो सप्लाई ऑफ गुड्स माना जाएगा या वो सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा? इसको मैं और अच्छे से बताता हूँ। कार एक मूवेबल प्रॉपर्टी है और गुड्स का मतलब क्या होता है? Goods means every kind of movable property. तो कार एक मूवेबल प्रॉपर्टी है और कार एक गुड्स है। अगर आप कार को रेंट पर देते हो तो लेमैन बोलेगा कि हमने गुड्स की सप्लाई कर दी, जबकि ऐसा नहीं है। आप कार जब रेंट पर देते हो तो आप कार की ओनरशिप थोड़ी ट्रांसफर कर रहे हो, आप टाइटल थोड़ी ट्रांसफर कर रहे हो। तो जब आप टाइटल नहीं ट्रांसफर कर रहे तो इसको हम सप्लाई ऑफ सर्विस ट्रीट करते हैं। अब आप कहोगे कि हमें इतने डिटेल में कहाँ से पता लगेगा, तो गवर्नमेंट ने बोला इसके लिए हमने section number seven sub section number one A बना रखा है। इसके अंदर आपको शेड्यूल नंबर सेकंड मिलेगा। इस शेड्यूल नंबर सेकंड के अंदर हमने सेवन पैरास बना रखे हैं। उन सेवन पैरास को देखते हुए आप इजीली आइडेंटिफाई कर पाओगे कि आप जिस चीज़ की सप्लाई कर रहे हो वो गुड्स की सप्लाई बनेगी या सर्विस की सप्लाई बनेगी। अब आप बोलोगे ऐसा ही कुछ पॉइंट तो हमने ऊपर भी पढ़ा था, जब हम लोगों ने ये वाला पॉइंट पढ़ा था, कौन सा? Section number seven sub section number one A schedule number second para number six. मैं आपको यही बता रहा हूं कि section number seven sub section number one A schedule number second के अंदर सात पैरास हैं। सात पैरास में से मैंने पैरा नंबर सिक्स की बात यहाँ पे की थी और मैंने कहा था कि पैरा नंबर सिक्स में उन्होंने दो ट्रांजैक्शंस बताई हैं, जिन दो ट्रांजैक्शंस को हम हमेशा सप्लाई ऑफ सर्विस की तरह ट्रीट करेंगे। और ये दो ट्रांजैक्शंस अगर आप देखो तो एक कॉम्बिनेशन का ट्रांसफर है, कॉम्बिनेशन की ट्रांजैक्शन है। अगर मैं रेस्टोरेंट ओनर की बात करूं तो ये कॉम्बिनेशन की ट्रांजैक्शन है, वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट की बात करूं ये कॉम्बिनेशन की ट्रांसफर है। इसके अलावा section number seven one A schedule number second के अंदर मैंने कहा था सेवन पैराज हैं, जिसमें से मैं पैरा नंबर सिक्स की चर्चा ऊपर कर चुका हूं, जो कि कॉम्बिनेशन के रिगार्डिंग बात करता था। कई बार आप सिंगल, मान लो आप कार की सप्लाई कर रहे हो, ठीक है, अब उस कार की जो आपने सप्लाई की है, अगर आपने रेंट पे कार दी है तो वो सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाता है, और अगर आपने ओनरशिप ट्रांसफर कर दी, यानी कि आपने अगर कार को सेल किया है तो उसे हम, अ, सप्लाई ऑफ गुड्स ट्रीट करते हैं। तो ये कंफ्यूजन आ सकता है। अब मैं किसी पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन को सप्लाई ऑफ गुड्स मानूं या सप्लाई ऑफ सर्विस मानूं, इस चीज़ का आंसर हमें कहाँ मिलेगा? Section number seven sub section number one A read with schedule number second. मैं फिर से बता देता हूँ, यहाँ पे हम सिंगल गुड्स सिंगल सर्विस की बात कर रहे हैं कि कई बार मैं सिंगल गुड्स की सप्लाई कर रहा हूँ, लेकिन मुझे कंफ्यूजन हो रहा है मैं गुड्स की सप्लाई कर रहा हूँ या मैं सर्विस की सप्लाई कर रहा हूँ, और इस तरह का कंफ्यूजन क्यों आ सकता है, ये मैंने कार वाले एग्जाम्पल में आपको बता दिया, ठीक है। तो इस तरह के और भी कंफ्यूजन आ सकते हैं, बट जब कॉम्बिनेशन के कॉम्बिनेशन में कंफ्यूजन आए तो कॉम्बिनेशन के कंफ्यूजन को कैसे दूर किया जाएगा? या तो हम टेस्ट नंबर वन लगा देंगे, या फिर टेस्ट नंबर टू लगा देंगे, या फिर टेस्ट नंबर थ्री लगा देंगे, जो कि मैं लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ। इसके अलावा जब इंडिविजुअल आइटम में, इंडिविजुअल एक्टिविटी में आपको दिक्कत आए तो आप section number seven sub section number one A read with schedule number second को पढ़ लेना, आपको समझ आ जाएगा कि ये सप्लाई ऑफ गुड्स बनेगा या सप्लाई ऑफ सर्विस बनेगा, जो कि हम आगे जाकर के डिस्कस करेंगे। तो मैं कंक्लूड कर देता हूँ। सेक्शन नंबर सेवन में हमने सबसे पहले पढ़ा था section number seven sub section number one, जिसमें क्लॉज नंबर ए डिस्कस कर चुके हैं, क्लॉज नंबर सी डिस्कस कर चुके हैं। या तो आपकी एक्टिविटी सेवन वन ए में, बी में या सी में सप्लाई बन रही होगी, इतने से काम नहीं चलेगा, आपको seven two one, seven two A भी देखना पड़ेगा, कहीं आपकी जो सप्लाई सेवन वन में बनी है कहीं सेवन टू में उसको एक्सक्लूड तो नहीं कर रखा। जब आपको पता लग गया कि हाँ आपकी ट्रांजैक्शन सप्लाई बनी है, कई बार आपको दिक्कत आ सकती है कि अब इस सप्लाई को मैं गुड्स की सप्लाई मानूं या सर्विस की सप्लाई मानूं, तो उसके लिए उन्होंने seven one A read with schedule number second बना दिया, जिसको हम आगे जाकर के और अच्छे से पढ़ लेंगे, ठीक है। और जिसे मैंने आपको एग्जांपल दे दिया कि जब सिंगल, अ, आइटम की दिक्कत आ जाए कि मैंने एक गुड्स को बेचा, अब मैं इसको गुड्स की सप्लाई मानूं या सर्विस की सप्लाई मानूं, तो उसके लिए हम seven one A read with schedule number second को पढ़ेंगे, जिसमें सेवन पैराज हैं, लेकिन इसी में से एक पैरा नंबर सिक्स है जो कॉम्बिनेशन की बात करता था, और कॉम्बिनेशन का पॉइंट हम लोग ऊपर डिस्कस कर चुके हैं। Thank you so much.